फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज फिर से एक नई ट्रिक के साथ नया आइडिया लेके आई हूँ। तो किसी ने मुझसे इंस्टा पे रिक्वेस्ट की थी तो उन्हीं की रिक्वेस्ट पे ये वीडियो मैं लेके आई हूँ। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। तो बिना फॉर्म, बिना ज़िप, बिना लाइनिंग कपड़े के सिर्फ एक रेक्टेंगल पीस को नए ट्रिक से फोल्ड करके मैंने storage bag को बनाया है, जिसमें आप ढेर सारी चीज़ें स्टोर करके रख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए, मैंने कट कर लिया इस तरीके से कपड़ा। बीच में मैं आटा बैग यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो राइस बैग, फॉर्म शीट या कोई भी आपके पास बुकरम वगैरह कुछ भी पड़ी है वो आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद पिनअप कर लिया है। इसके मेज़रमेंट हैं थर्टी पॉइंट फाइव इंच और ऐसे है थर्टी थ्री पॉइंट फाइव इंच। अब आपको क्या करना है, पिनअप कर लिया और उसके बाद आपको सिलाई लगानी है। तो देखिए, सिलाई लगा के सिंगल क्विल्टेड पीस मेरे पास रेडी हो गया। तो नॉर्मल सिलाई मशीन और सिक्सटीन नंबर की मैंने नीडल यूज़ की है। अब आपको क्या करना है, चारों तरफ से इसे फोल्ड करना है और फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए, सिंगल पीस हमारे पास रेडी हो गया। अब चारों कॉर्नर से हमें इसमें कट लगाना है। तो 9.5 इंच इंटू 9.5 इंच का हम इसमें कट लगाएंगे। और ये जो हम साइड से आ, कट लगाएंगे, इसका जो बचा हुआ कपड़ा होगा ये भी हम वेस्ट नहीं करेंगे, इसे भी हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम कट निशान लगा लेते हैं। देखिए, तो चारों कॉर्नर्स पे देखिए सेम मेज़रमेंट के साथ 9.5 इंच इंटू 9.5 इंच का मैंने निशान लगा लिया और उसके बाद मैंने उसे कट कर लिया। तो देखिए, इस तरीके से हमारा कट हो गया और चार बड़े पीसेस हमारे पास आ गए। तो इन्हें आपको फेंकना नहीं है, इससे हमारा बाद में फ्लैप बनेगा। तो इसमें से बिल्कुल भी हम कपड़ा वेस्ट नहीं करेंगे। तो चलिए पहले हम इसे बना लेते हैं। अब यहाँ पे मैं ट्रांसपेरेंट शीट इंसर्ट कर रही हूँ। फोर इंच का निशान लगाया दोनों तरफ से और ऊपर की तरफ से भी यहाँ पे देखिए फोर इंच का निशान लगाते हुए आपको मिलाना है। और यहाँ से आपको वन इंच का करीब एक देखिए हाफ इंच जितना हमारा इंची टेप है उतना डिस्टेंस रखना है और इन निशानों को हमें आपस में मिला लेना है। तो मैं ट्रांसपेरेंट शीट यूज़ कर रही हूँ, अगर आप यूज़ नहीं करना चाहते तो इस वाले स्टेप को आप स्किप कर दीजिएगा बीच में से। ये देखिए, तो ये मैंने ट्रांसपेरेंट शीट के लिए बनाया है। अब आप इसे कट करके अलग कर लीजिए। तो ये मैंने कट करके अलग कर लिया। अब आपको क्या करना है, जो ऊपर की तरफ इसके कॉर्नर है वहाँ पे आपको छोटा सा तिरछा कट लगाना है। देखिए, इससे ये हमारा अंदर की तरफ ईजिली फोल्ड हो जाएगा। तो अब ले लेते हैं हम ट्रांसपेरेंट शीट। तो इसके मेज़रमेंट भी बता देती हूँ कितने साइज़ का हमने ये लिया है, 11 इंच और ऐसे है 8.5 इंच। अब इसे एक तरफ नीचे की तरफ से आपको फोल्ड करना है और फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है। तो पूरा लंबाई में हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमारा बन गया। देखिए, अब अटैच कैसे करना है वो बता देती हूँ आपको। तो ट्रांसपेरेंट शीट को रखना है आपको यहाँ देखिए बिल्कुल बेस से मिलाते हुए जो सिलाई है इस तरीके से रखना है। और उसके बाद आपको यहाँ से जो हमने कट लगाया है वहाँ से आपको इसे फोल्ड कर लेना है, क्योंकि ऊपर की तरफ से कट लगा है तो ये ईजिली अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा। तो यहाँ फोल्ड करेंगे, ऊपर की तरफ से फोल्ड करेंगे और नीचे से करेंगे। पिनअप कर लीजिए और पिनअप करने के बाद इस पे पूरे पे सिलाई लगा लीजिए। तो देखिए मैंने सिलाई लगा के इसे रेडी कर लिया है, ट्रांसपेरेंट शीट अटैच हो गई। अगर आप नहीं लगाना चाहते तो ये वाला स्टेप स्किप कर दीजिएगा। तो चलिए अब हम इसे आगे बनाते हैं। आगे हमें क्या करना है, चारों कॉर्नर्स हमें इसके मिलाने हैं, देखिए, और हम ये बॉक्स शेप में बना लेंगे। तो सीधी तरफ से ही मैं इस पर सिलाई लगाऊंगी, बाद में मैं पाइपिंग से इसे फिनिश कर दूंगी। तो इस तरीके से पकड़ते हुए वन, फिर उसके बाद दूसरा कॉर्नर पकड़ना है आपको, यहाँ पे भी सिलाई लगा लेनी है टू, और सेम इसी तरीके से थ्री और फोर। तो चारों कॉर्नर पे हम सिलाई लगाएंगे तो ये हमारा बॉक्स शेप में बन जाएगा। तो देखिए ये मैंने इस तरीके से सिलाई लगा ली है। अब रफ एजिस को हम पाइपिंग वाली पट्टी से फिनिश कर लेंगे। देखिए मैंने पट्टियाँ कट की हैं, चार पट्टियाँ चारों साइड के लिए, और सिंपल जैसे हम पाइपिंग से फिनिश करते हैं, फोल्ड करते हुए देखिए आपको इस तरीके से फिनिश कर लेने हैं चारों कॉर्नर्स। तो देखिए मैंने पाइपिंग से इसे फिनिश कर लिया। तो नीचे वाला हमारा बैग रेडी हो गया है। अब हम इसके लिए हैंडल बना लेते हैं पहले। तो दो मिनट इसे रखते हैं साइड पे। हैंडल बनाने के लिए देखिए दो पीसेस लिए हैं मैंने, इसके मेज़रमेंट भी बता देती हूँ आपको। ये है ट्वेल्व इंच और ऐसे है थ्री पॉइंट फाइव इंच। इसके बीच में भी मैं आटे वाले बैग का एक प्लास्टिक यूज़ करूँगी। अगर आप फॉर्म शीट यूज़ कर रहे हैं तो फॉर्म शीट का पीस यूज़ कर सकते हैं। और इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए दोनों स्ट्रैप को आपको रेडी कर लेना है। तो दोनों स्ट्रैप रेडी हो गए हैं, तो स्ट्रैप को हम जॉइन कर लेंगे। देखिए एक इस तरफ और एक इसके सामने वाली साइड। स्ट्रैप के लिए मेज़रमेंट क्या है, सबसे पहले आपको सेंटर पॉइंट का निशान लगाना है, फिर सेंटर पॉइंट के बाद आपको वन इंच का निशान लगाना है, उसके बाद नीचे की तरफ 1.5 इंच का निशान लगाना है। सेम ऐसे ही निशान आपको दूसरी तरफ भी लगा लेना है, पहले वन इंच का और उसके बाद 1.5 इंच का। अब जो हमने निशान लगाए हैं इन्हीं निशानों के ऊपर हम स्ट्रैप को अटैच करेंगे। तो हम स्ट्रैप ले लेते हैं और नीचे की तरफ से आपको फोल्ड करना है। फोल्ड करते हुए इस निशान के ऊपर रखना है और सिलाई लगा लेनी है। सेम ऐसे ही आपको दूसरी तरफ से भी करना है। तो दोनों स्ट्रैप को हम जॉइन कर लेंगे। तो देखिए हमारे स्ट्रैप साइड वाले दोनों जॉइन हो चुके हैं। तो अब हम इसके लिए बनाएंगे फ्लैप। तो फ्लैप बनाने के लिए हम वही फोर पीसेस यूज़ करेंगे जो स्टार्टिंग में हमारे साइड से बचे हुए थे। तो इससे हमारा फ्लैप बन जाएगा आराम से। तो पहले हम इन्हें आपस में जॉइन करके एक बड़ा रेक्टेंगल पीसेस बना लेते हैं, फिर उस रेक्टेंगल पीस से हम फ्लैप कट कर लेंगे। तो पहले हम इसे जॉइन कर लेते हैं। देखिए दो पीसेस जॉइन किए, टॉप स्टिच लगा लीजिए।
और उनके बाद इन्हें आपस में जॉइन करेंगे और सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इसके ऊपर भी हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो ये हमारा रेक्टेंगल पीस रेडी हो गया, पर ये बड़ा है इसलिए एक्स्ट्रा मैं इसमें से कपड़ा कट कर लेती हूँ। तो एक्स्ट्रा मैंने कट कर लिया। अब मैं आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ कितने साइज़ का मैंने ये कट किया है। तो ऐसे है ये 14.5 इंच और ऐसे है 14 इंच। अब आपको क्या करना है, सेम साइज़ का लाइनिंग का पीस लेना है और लाइनिंग वाला पीस और जो मेन फैब्रिक है दोनों की सीधी तरफ अंदर की तरफ एक तरफ से सिलाई लगानी है और यहाँ तक सिलाई लगानी है। थोड़ा सा छोड़ देना है जहाँ से हम इसे सीधा करेंगे। सिलाई लगाने के बाद साइड से छोटे छोटे नोचेस लगा लेने हैं कॉर्नर से, ताकि ये ईज़िली हमारा टर्न हो जाए और अच्छे से इसके कॉर्नर्स बन जाएं। तो नोचेस लगाने के बाद हम इसे सीधा कर लेंगे और देखिए मैंने इसे सीधा कर लिया है। उसके बाद जहाँ से थोड़ा सा ओपन है वहाँ से आपको फोल्ड करना है और फोल्ड करते हुए पूरे के ऊपर टॉप स्टिच लगा लेना है। तो देखिए ये हमारा हो गया फ्लैप रेडी। तो अब हम इसे जॉइन कर लेते हैं। तो जॉइन कैसे करना है वो भी बता देती हूँ। यहाँ पीछे वाली तरफ हमें इसे जॉइन करना है और कौन से वाली साइड से करना है, थर्टीन पॉइंट फाइव इंच, जो थोड़ी बड़ी थी हाफ इंच वो वाली साइड, और सिलाई लगा लेनी है। तो सिलाई मैंने लगा ली है और ये हमारा देखिए बन गया है। अब हम इसमें लगाने वाले हैं वेलक्रो। तो देखिए इस तरीके से बन गया। तो अब हम ले लेते हैं वेलक्रो। तो वेलक्रो के दो पीसेस लिए हैं मैंने, इसे हम अटैच कर लेंगे। दो पीसेस यहाँ पे अटैच करने हैं फ्लैप के ऊपर यहाँ पे, और दो पीसेस जहाँ पे ये हमारा फ्लैप बंद होगा। ये देखिए इस तरीके से फ्लैप आएगा और यहाँ पे बंद होगा। तो दो पीसेस को हम यहाँ पे अटैच कर लेंगे जो इसके साथ वाले हैं, देखिए यहाँ पे। तो ये देखिए इस तरीके से आया है बैग का फाइनल लुक। तो काफ़ी अच्छे बड़े साइज़ का बना है, काफ़ी सारे कपड़े आ गए हैं। देखिए इसमें सामने से ट्रांसपेरेंट शीट है तो विजिबल है कि आपने कौन-कौन से कपड़े इसमें स्टोर करके रखे हैं। तो इस तरीके के storage bag आप घर में बना सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। तो ज़िप लगाने का भी कोई झंझट नहीं है। तो आ, किसी ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि बिना ज़िप के थोड़ा मीडियम साइज़ का सिखा दें आपको ऑर्गेनाइज़र, तो इसीलिए मैं ये वीडियो लेके आई हूँ आपके लिए। तो अब मैं इसका नाप बता देती हूँ, पहले दिखा देती हूँ स्पेस कितना है। देखिए काफ़ी सारे कपड़े मैंने रख दिए हैं, ट्रांसपेरेंट शीट है तो दिख जाएगा आपको विजिबल कि कौन सा कपड़ा कहाँ रखा है। बनाने में बहुत आसान था। देखिए सिंगल रेक्टेंगल पीस से मैंने इसे बना लिया और काफ़ी अच्छी इसकी लुक आई है। साइज़ भी अच्छा बना है, थर्टीन पॉइंट फाइव इंच। हाइट भी काफ़ी अच्छी है इसकी, अप्रॉक्सीमेट नाइन पॉइंट फाइव इंच के करीब हाइट है और विड्थ भी काफ़ी अच्छी है, टेन इंच के करीब इसकी विड्थ बनी है। बनाने में आसान। तो I hope आपको आज की वीडियो भी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.